कहा जाता है कि पाकिस्तान का जो कल्चर है ना, वो इंडिया से अडॉप्ट किया हुआ कल्चर है, क्योंकि हम बहुत साल साथ में रहे हैं, बहुत सदियां हम लोगों ने साथ गुजारी हैं, तो हमारा जो कल्चर है बेसिकली वो हमारा कल्चर नहीं, वो इंडियन कल्चर है जिसको हम फॉलो कर रहे हैं। क्या कहेंगे?
नहीं, इस चीज़ से तो मैं मुत्तफ़िक नहीं हूँ। अगर हम अपने कल्चर की बात करें और जो लोग हमारा कल्चर फॉलो करते हैं वो हमारा अपना ही कल्चर है। इंडिया का कल्चर बिल्कुल डिफरेंट है। हाँ, हम लोग यहाँ पे बहुत से ऐसे लोग हैं पाकिस्तान में जो पाकिस्तानी कल्चर को भूल के अब जो है बाहर का कल्चर जैसे यूएस का और यूरोप का वो कल्चर फॉलो करना शुरू हो गए हैं। लेकिन जो लोग पाकिस्तानी कल्चर फॉलो करते हैं वो मैं ये नहीं कहूँगी कि वो इंडिया का कल्चर है, वो हमारा अपना ही कल्चर है।
पाकिस्तान का कल्चर है क्या?
पाकिस्तान का कल्चर पंजाबी देखें तो शलवार कमीज़ है, सिंधी देखें तो उनके सिंधी अजरक है, इस तरह से डिफरेंट है। कश्मीरी देखें तो उनके अपने ड्रेस हैं।
लेकिन अगर कोई शादी भी आ जाए तो हम उधर तो इंडियन लहंगे और इंडियन साड़ियाँ लहंगे पहनना पसंद करते हैं।
हाँ बिल्कुल, शादियों वगैरह पे इंडियन कल्चर किए जा रहे हैं।
फॉलो किया जाता है इंडियन कल्चर, इस चीज़ को हम डिनाई नहीं कर सकते।
हाँ और कुछ हाँ बिल्कुल, और कुछ ऐसी रस्में भी हैं जो हम लोग इंडिया की वो हम लोग यूज़ कर रहे होते हैं, फॉलो कर रहे होते हैं, इसमें भी है।
हाँ इंडियन हम यूज़ कर रहे होते हैं।
शादियों पे बेसिकली ज़्यादा है।
शादियों पे होता है बस।
अच्छा, क्या वजह है कि इंडिया जो है वो अपने कल्चर को बहुत प्रमोट करता है? उनके ड्रामास देख लें, उनकी फ़िल्में देख लें, वो हर चीज़ अपने कल्चर को जो है प्रमोट करते हैं, लेकिन पाकिस्तान उस तरह से अपने कल्चर को प्रमोट नहीं कर पा रहा। अब जाकर कहीं ऐसी फ़िल्में बनना शुरू हो गई हैं जैसे मैं पंजाब नहीं जाऊंगी, लाइक इस तरह की, जिसमें हमारा कल्चर रिप्रेजेंट किया गया है, लेकिन अदरवाइज़ अगर देखें तो हमारा कल्चर दबा दिया जाता है।
बिल्कुल ऐसे ही है। आप पाकिस्तानी मूवीज़ या ड्रामाज देखें ना तो उसमें जो पाकिस्तानी मूवीज़ स्पेशली उसमें जो ड्रेसिंग सेंस है वो इंडियन है। आप उनके लहंगे देखें और उनकी बाकी ड्रेसिंग देखें, वो या तो बाहर की होंगी यूएस की अगर थोड़ी फैशनेबल है, और अगर नॉर्मल है तो वो इंडियन है। ये ये चीज़ सच है।
अब आप देखें कि हर दस साल बाद हमारा कल्चर चेंज हो जाता है। कभी हम ईस्ट को फॉलो कर रहे हैं, कभी हम वेस्ट को फॉलो कर रहे हैं, कभी हम इंडिया की तरफ चले जाते हैं, और कभी कोई ड्रामा अर्तुगरुल पसंद आ जाए तो हम उसको फॉलो कर लेते हैं,
की तरफ चले जाते हैं।
जब जब जिसका जो ट्रेंड बन जाए ना हम उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं।
हाँ उसको फॉलो करने शुरू करते हैं।
तो इस तरह तो हमारी शनाख्त कभी बन ही नहीं पाएगी। फिर तो पाकिस्तान में आइडेंटिटी क्राइसिस रहेंगे।
बिल्कुल रहेंगे, और हमें ये चीज़ प्रमोट करनी चाहिए अपने कल्चर को, और जो लोग कर रहे हैं उनको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, और जो लोग नहीं कर रहे उनको हमें जो है ना इस तरफ लेके आना चाहिए।
आप क्या कहेंगे, इंडिया का कल्चर आपको कैसा लगता
ज़ाहिर सी बात है, इंडिया का कल्चर क्यों हमें अच्छा लगेगा, हमारे अपना ही कल्चर अच्छा लगेगा। इंडिया का एक बहुत डिफरेंट है, हम लोग एक डिफरेंट है, हम लोग मुसलमान हैं और हम एक पाकिस्तान में रह रहे हैं, तो इंडिया का और हमारा डिफरेंट है।
है? नहीं डिफरेंस।
डिफरेंट है मतलब अब तो ज़्यादातर लोग हैं ना वो वही करते हैं जो कि इंडिया में देख रहे हैं या बाहर देख रहे हैं, वो उसी चीज़ को कर रहे होते हैं। शादियों पे देख लें आप, शादियों पे जो भी ये करते हैं रस्में वगैरह सब इंडिया से मिलती जुलती होती है, मिलती जुलती क्या सेम वही होती हैं। जैसे दूध पिलाई की रस्म कर रही होती है वो भी इंडियन कर रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में ऐसा नहीं है जो कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो मतलब अब आके हो गया, सेम हो गया, वरना तो होना नहीं चाहिए ये।
इसमें एक चीज़ मैं ऐड करूँगी, नहीं इंडियन कल्चर मुझे
आपको आपको इंडियन कल्चर कैसा लगता
नहीं मुझे बिल्कुल हाँ।
तो नहीं अच्छा लगता। ये चीज़ इसमें मैं ये ऐड करूँगी कि हम अपनी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ देखें तो वहाँ पे अब ये कल्चर का प्रमोट करना शुरू कर दिया।
हम्म।
लाइक होली होली के थीम हो रहे होते हैं उधर, और काफ़ी इंडियन जो थीम्स है ना वो स्टार्ट कर दिया उन्होंने। मतलब एजुकेशनल सेक्टर में भी इस चीज़ को वो लेके आ गए हैं।
बड़ी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, इस हवाले से आज बात करेंगे। नरेंद्र मोदी जी ने जब चार्ज संभाला 2014 में, तो उस वक्त से लेके अभी तक बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स देखने को मिली। वैसे तो दुनिया भर के साथ, लेकिन ख़ास तौर पे अरब दुनिया के साथ जो ताल्लुकात एक नए लेवल पे लेकर आया है इंडिया, तो मेरे ख्याल में उसमें हम ये कह सकते हैं कि इंडिया अहम क्यों और पाकिस्तान गैर अहम क्यों। कहानी है जी अमेरिका, इंडिया और मुत्तहिदा अब अरब अमारात के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स थे वो सऊदी अरेबिया के वली अहद और प्राइम मिनिस्टर भी हैं मोहम्मद बिन सलमान के साथ उनकी जो लास्ट वीकेंड था उस पर एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई और इसको बड़ा इम्पोर्टेंट करार दिया जा रहा है। कहा जा रहा है कि खलीजी ममालिक में अमेरिका अपनी जो स्ट्रेटजीज़ हैं उसमें इंडिया पर खुसूसी तवज्जो दे रहा है। अरब दुनिया में इंडिया के नए इम्कानात की बात की जा रही है और इसके अलावा मुख्तलिफ जो थिंक टैंक्स हैं वो क्या कह रहे हैं वो आपके साथ यकीनन मैंने शेयर करना है कि तीनों ममालिक की कौमी सलामती के मुशीरों की तरफ से सऊदी अरब में एक साथ जो तजवीज़ पेश पेश की गई है, इसे ज़ाहिर होता है कि इंडिया और मुत्तहिदा अरब अमारात भी इसमें दिलचस्पी रखते हैं। इसके साथ साथ जो इंडो पैसिफिक के साथ साथ है मशरिक वुस्ता यानी गल्फ रीजन, मशरिक में चीन के जो इन्फ्लुएंस है उसको रोकने के लिए मिलकर काम करने की तरफ बढ़ रहे हैं। बाइडन इंतजामिया का ख्याल है कि मशरिक वुस्ता में चीन के बढ़ते हुए असर रसूख को सिर्फ राब्ते के मंसूबे के ज़रिए ही रोका जा सकता है। अच्छा, जो वेस्ट एशिया है उसमें एक हलचल का दौर दौरा है। ऐसे में अरब ममालिक जो आपस की उनकी दुश्मनियां हैं उसको बुलाकर एक बार फिर इकट्ठे होते हुए नजर आ रहे हैं। शाम में 2011 में शुरू होने वाली जो इंसर्जेंसी थी उसके बाद ये इस तरह का पहला आला सतह का इजलास है। कहा जा रहा है कि रूस, टर्की और शाम के दरमियान ताल्लुकात को मामूल पर लाने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र अजीत डोवल की अमेरिका और यूएई के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स के साथ सऊदी अरब में मुलाकात बड़ी अहम है।